तुकारामाच्या अस्सल अभंगची अतावनमाला दिल्ली ऐसे मी महातले तर ज्यात में धसालची अभिनय स्तुती करतो ऐसे कोणी म्हणू नये इस तरह उनकी कविता अक्सर पढ़ी जाती है। तुकारामचा अध्यात्म नहीं है, बल्कि ये कविता की विरासत है। ऐसा माना जाता है कि धसालची की कविता प्रेरणा और क्रोध से भरपूर है। मराठी विज्ञान के एक प्रमुख व्यक्ति और दलित पैंथर आंदोलन के संस्थापकों में से एक, namdev dhasal द्वारा लिखी गई कविताओं की पहली पुस्तक गोलपिठा 1972 है। इस संकलन की कविता मुंबई के एक हिस्से पर आधारित है जिसे कभी-कभी वेश्यावृत्ति के केंद्र, कैथोलिक युद्धों के दृश्य और एक ऐसे स्थान के रूप में देखा जाता है जहां जो कुछ भी बुरा, कुटिल, शोषणकारी और वांछनीय है वह आम बात है। dhasal पहले दलित मराठी कवि नहीं थे, लेकिन उनकी कविता में कई क्रांतिकारी पहलू थे। ये मैन you should explode कविता की व्याख्या है। बाम्बिया कविता में हिंदी, मराठी और अरबी सभी को एक साथ मिलाया गया है। इस कविता का प्रदर्शन दिलीप चित्रे ने किया है। dhasal ने एक ऐसे दृश्य का चित्रण किया है जो स्वर्ण युग क्षेत्र में जातिवादी और लैंगिक हिंसा से भरा हुआ था, हालांकि स्पष्ट भाषाई नियमों का उपयोग किए बिना। अनिवार्य रूप से कविता पाठकों से विनाश के कृत्य करने का आह्वान करती है, फिर भी यह मनुष्य के नाजुक भजन की रक्षा करने की अपील के साथ समाप्त होती है, मनुष्य को केवल मनुष्य का गीत गाने दो।